कि नमस्कार मैं हूं सुनीता मुनोचाव सुनीता कुकिंग बैकिंग लास मा को बहुत बहुत स्वागत है आज जम बनाने जा रहे छोले छोले की रस्पी जो हर घर को हर वकत चहिए ही है चास मेकर और अजम बनाने जा रहे हैं चांथा बाजन की इसके अलावा चाहिए ऊठी हएं ल का ना अबकर आतने बनाते हैं वह और तीन कप लोगे मसाला बुलना बनाते हैं रात को मैंने खोई थे एक कब छो ले फोन पर कब चंशने की है अब इसको बनाते हैं तीन कब पानी डालूंगी और एक चमच नमद और छोले डालते हैं कुकर में तीन से चार कब पानी हो गया वन टीस्पून फिल करके सॉल्ट हो गया और डालते हैं टू टीस्पून पाई का छोले मलाईदार चाहिए इसलिए मिलाईए चैने की डाल करते हैं बंद कुक कर चड़ा देते हैं गैस पे गैस जला लेते हैं एक विसिल आ जाएगी तो गैस कम करूंगी पंद्रा मिनट के लिए फिर मैं गैस बंद करूंगी एक विसिल पंद्रा मिनट गैस लोपे रुखना फिर गैस बंद गैस कम कर दिया 15 मिनट होगे गैस बंद करें गैस बंद करें एक घंट होगे कुकर खोलते हैं कि यह से ओरें सोले दिखाओं अच्छे से यह दिखो किते नरम दाना है न एक्चुली क्या है कि जो भी तेल आलती हुना इसे तो सीटियों में कम आता है और दूसरा छिलका अलगनी होता दाना अपनिया में पूरा बना रहता है मुझे इसको मैश करने की को जुरूद यह वै बारी काड़ भी सकते हूं दो हरी मिर्चे एक चंबचम्चम्चूर एक चंबच मेति इस की से एक टेबस्पून अधरा का पेस्त लोंगी एक चंबच आम ला पूडर है आमले के जगा अप चायपत्ती थोड़ा सा लेना चाहों एक चुट के वो डाल सकते हो और एक टेबस अब डाल के मिला रही हूं लगा के उसके बाद लासमी जब खुलेगा तब इम्री का बारी डालती हूं तो इसे माँ डाल रही हूं प्याज आप रोक सकते हो चाहो तो नहीं कभी चाहिए हो था शोल्मे में डाल रही है प्याज और हजमेच गया हमचूर गया हाफ बढ़ना पॉंडर वन टीश्पून इसको मैं रोक लेती हूं अभी सीटी से बाद बलाती हूं और वन टीबस्पून में डाल रही हूं अधरक का पेस्ट तो कडशी से चला के इसको इबर बंग कर देते हैं यह मैंने सब चला लिया एक सुटी दिलाने के लिए मैंने कुकर बंद कर दिया गैस फिर से जला दिया बज एक सी टीला गैस बंद कर दूंगे एक विसिल के बाद मैंने गैस बंद कर दिया था अब स्टीम पक्रीबा रिलीज हो गया खोल लेते हैं इसको तक्रीबन टू टीस्पून मेथी है ये कसूरी मेथी डाल रहे हूँ और बन पोर कप के करीब मैंने डाला एंबली का पानी और तू टीस्पून के करीब में इसमें डाल रहे हूँ देगी मिर्च नहीं मिलाई थी लाल अभी मिला रहे मिर्च ये कहीं इसमें मिर्च अब सारा कलर जो घी तेल से आता था अभी आने वाला है थोड़ा सा कटा धनिया मिलारी है इसमें में और एक हरी मिर्ची मून लेती हूं उपर रखने के लिए घी नहीं है तो कुछ ना कुछ तो पर चाहिए ना तो गयास जलाते हैं और मिर्ची भून रही हूं एक हुपर लगाने के लिए मिर्ची मेरी भून लिए मैं छोले डालते हूं है कि अजू कर त्यार और बहुत वाद कोई कमी नहीं इसमें तेल की और किसी को लग रहा है कि कमी यह कमीए यह कमी यह तो देजी की का तड़का माई रहा हूं और खालो, बन गया बढ़िया छोले, टेस्ट करके बताओं आपको कैसे बने है, सच मुझ केस वाद हैं भी के नहीं, बहुत बढ़िया, मान जाओगे बना के देखो एक बाद,